नमस्कार दोस्तों, हमारी चैनल पर स्वास्थ से चुवी, सारी जानकारिया, एक्सपर्ट्स और वैदों की राई से दीच आती है तो दोस्तों हमारी चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों निमोनिया रोख फेफडों का एक संक्रमन है जो सभी उम्र के लोगों को हो सकता है आम तोर पर ये बिमारी होनी का मुख्य कारण बैक्टेरिया फंगस और वाइरस आदी है दोस्तों नीमोनिया कई प्रकार के होती हैं जैसे बैक्टेरियल नीमोनिया, वाइरल नीमोनिया, फंगल नीमोनिया, माइकोप्लास्मा नीमोनिया आदी इस बीमारी को पहचानने के कई लक्षन है जैसे सास लेने में तकलीफ होना, ठंड के साथ तीज बुखार आना, सास लेना या खासी होने पर सीने में दर्द रहना, ठंड में अचानक सेहत बिगर जाना आदी तो दोस्तो ये थी कुछ बातें निमोनिया के लक्षन और कारण की बारे में अब आई ही जानते हैं कि इस बीमारी से छुटकारा पाने का अचुक उपाय क्या है दोस्तो अदरक निमोनिया को ठीक करने के लिए बहुत ही असरदार उपाय है हाल ही में हुए एक शोद की अनुसार ये बात सामने आई है कि अदरक निमोनिया को ठीक करने के लिए राम बान है दोस्तो इस असरदार नुस्खे के लिए आप थोड़ी सी अद्रक को छोटी छोटी टुकडों में काट ले और फिर उसे एक कब पानी में 5-10 मिनट उबलने दे और जब ये ठंडा हो जाए तो इसमें एक चमत सहद मिलाकर दिन में 2-3 बार इसका सेवन करें दोस्तो ये निमोनिया के लिए बहुत ही असरदार उपाय है तो आप में से जिनको भी ये समस्या है इस नुस्खे को एक बार जरूर ट्राय करके देखें उमीद है आपको जरूर फाइदा होगा आज कर लोग निमोनिया का शिकार तेजी से हो रहे हैं ऐसी में ये नुस्खा आपको इस बीमारी से निचात तिला सकता है दोस्तो इसे बनाना भी बहुत आसान है और पीने में भी इस वादिस्ट होता है तो कोई भी इसे आसानी से पी सकता है अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लेज सब्सक्राइब कर लेजिए और बेल भटन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई नई वीडियोज अप्लोड करूँ तो आपको तुरंत जानकारी मिल जाए तब तक के लिए पाई मिलती हैं अगले वीडियो में तेक केर